Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. Students, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने लेके आया हूं। IBPS ने, that is Institute of Banking Personnel Selection ने अपना 2021-22 का examination calendar, that is public sector bank और रीजनल रूरल बैंक्स के लिए अपना yearly calendar, examination recruitment calendar release कर दिया है। तो IBPS के इस CALENDAR के अंदर बेसिकली IBPS का रीजनल रूरल बैंक, चाहे वो ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज की बात हो जिसको हम क्लरिकल बोलते हैं, चाहे वो स्केल वन ऑफिसर की बात हो जिसको हम PO भी बोलते हैं, या फिर जो स्केल टू या स्केल थ्री ऑफिसर्स की रिक्रूटमेंट होती है, that is common recruitment programme जो होता है, उसके लिए डेट्स अनाउंस कर दी गई हैं। एंड उसी के साथ साथ जो हमारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स होते हैं, ठीक है, तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स का चाहे वो scale one, scale one officer that is PO का एग्जाम हो, चाहे वो क्लरिकल का एग्जाम हो, या फिर वो स्पेशलिस्ट ऑफिसर एसओ का एग्जाम हो, इनके लिए डेट्स को अनाउंस कर दिया गया है 2021-22 के लिए IBPS के द्वारा। हालांकि IBPS का कहना है कि this is the tentative calendar, ये टेंटेटिव CALENDAR है। टेंटेटिव बोलने का मतलब ये होता है कि IBPS चाहे तो कभी भी इसमें बदलाव कर सकता है, बट एक आइडिया इंफॉर्मेशन, ठीक है, एक अप्रॉक्सीमेट डेट्स आरबी, IBPS ने अनाउंस कर दिया है, तो उसी के हिसाब से अब हमें अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो जानते हैं बेसिकली क्या डेट्स IBPS ने अनाउंस करी है, CALENDAR के बारे में थोड़ा सा जानते हैं, देखते हैं CALENDAR को। तो this is the date, these are the dates. RRBs के लिए सबसे पहले हम बात करें, that is regional rural banks के लिए अगर मैं बात करूं तो रीजनल रूरल बैंक्स का जो क्लरिकल का एग्जाम होता है जिसको हम ऑफिस असिस्टेंट बोलते हैं, या फिर यहाँ पे हमारे पास officer level that is scale one officer या फिर PO जिसको हम बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रीजनल रूरल बैंक्स की बात हो रही है। आरआरबीज का मतलब क्या है? Regional rural bank. तो regional rural banks CRP, CRP होता है common recruitment programme, common recruitment programme कि इंडिया के अंदर जितनी स्टेट्स हैं, हर स्टेट्स में जितने रीजनल रूरल बैंक्स हैं, ठीक है, तो हर के लिए कॉमन एग्जामिनेशन ही होता है, ये बोलने का यहाँ पे मतलब है। तो उसी तरह से PO भी, that is officer level and office assistant level. तो यहाँ पे जो प्रीलिम्स है, ठीक है, प्रीलिम्स एग्जाम है, चाहे वो ऑफिस असिस्टेंट का है, चाहे वो ऑफिसर स्केल वन का है, ठीक है, इसके लिए डेट्स यहाँ पे अनाउंस कर दी गई है। अगस्त 2021 की डेट है, first of August, seventh of August, eighth of August, fourteen of August and twenty first of August 2021। तो यहाँ पे इन डेट्स में कंडक्ट करवाया जाएगा scale one officer that is PO और office assistant that is clerical का प्रीलिम्स एग्जाम।
और जो स्टूडेंट जो स्टूडेंट्स जो एस्पिरेंट्स इसको क्वालिफाई कर लेंगे प्रीलिम्स के एग्जाम को, तब वो एलिजिबल हो जाएंगे मेंस के लिए। अब मेंस वाला एग्जाम उनका कंडक्ट करवाया जाएगा जो ऑफिसर स्केल वन वाले होंगे उनका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को, और जो ऑफिस असिस्टेंट वाले होंगे उनका थर्ड ऑफ अक्टूबर को ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अब ऑफिस असिस्टेंट की डेट बात की है तो बोल आ, एक हम थिंकिंग ये करा सकते हैं, लगा सकते हैं एक दिमाग अपना कि ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम यहाँ पर लास्ट डेट्स में होने के चांसेस ज़्यादा है, यानी कि स्केल वन का एग्जाम पहले होगा, क्योंकि यहाँ पे ये नहीं बताया गया कि ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम किस डेट पे होने वाला है और ऑफिस स्केल का एग्जाम किस डेट पे होने वाला है। यहाँ पर कुछ डेट्स दे दी गई। बट जो मेंस की बात आती है तो मेंस के लिए दोनों के लिए सेपरेट डेट दी गई, मेंस के लिए दोनों के लिए सेपरेट डेट्स को अनाउंस किया गया। अब यहां पर ऑफिसर्स की बात करी थी, ऑफिसर्स में स्केल वन भी आता है, स्केल टू भी आता है, स्केल थ्री भी आता है, ठीक है। अभी हमने स्केल वन की बात करी है, तो जो स्केल टू और स्केल थ्री ऑफिसर्स हैं, ठीक है, तो इनके लिए यहाँ पर सिर्फ एक सिंगल एग्जामिनेशन ही होता है, इनके लिए कोई प्रीलिम्स या मेंस नहीं होता है, इनके लिए एक सिंगल एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाता है, तो जो कि होने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को, जो कि होगा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 को ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो अभी हमने जाना है रीजनल रूरल बैंक्स के बारे में, ग्रामीण बैंकों के बारे में। अब हम बढ़ते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स के तरफ। पब्लिक सेक्टर बैंक्स की बात भी कर लेते हैं कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स में बेसिकली कब एग्जाम्स को कंडक्ट करवाया जाएगा। तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स की अगर मैं बात करूं तो इनके लिए जो कॉमन रिक्रूटमेंट प्रोग्राम है, चाहे वो क्लरिकल है, चाहे वो पीओ है, ठीक है, या फिर मैनेजमेंट ट्रेनिंग बोला जाता है, या फिर यहाँ पे जो स्पेशलिस्ट ऑफिसर है, ठीक है। तो इलेवेंथ टाइम एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जा रहा है तीनों का ही। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रीलिम्स डेट की। तो प्रीलिम्स डेट्स की अगर मैं बात करूं, प्रीलिम्स का जो एग्जाम है, जब वो क्लरिकल की बात हम करते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक के, तो उसके लिए यहाँ पे चार डेट्स दी गई, जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त 2021 से शुरू होती है और फिफ्थ ऑफ सितंबर 2021 तक चलती है। Twenty eighth of August, twenty ninth of August, fifth fourth of September and fifth of September. And basically clerical का जो मेंस एग्जामिनेशन होगा, क्लरिकल का जो मेंस एग्जामिनेशन होगा, जो बच्चे प्रीलिम्स को क्वालिफाई करेंगे वो मेंस के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये मेंस कंडक्ट करवाया जाएगा थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2021 को। यानी कि आप देख सकते हो कि प्रीलिम्स के बाद लगभग आपको दो महीने का टाइम मिल रहा है, ठीक है। सारा सितंबर का महीना है क्योंकि पाँच सितंबर को प्रीलिम्स तो खत्म हो जाएगा, उसके बाद 25 दिन सितंबर के हैं और पूरा का पूरा अक्टूबर मिल रहा है। तो दो महीने बहुत अच्छा टाइम है आपके पास मेंस की तैयारी करने का। बट मेंस की तैयारी अगर हम और अच्छे लेवल पे करना चाहते हैं तो हमें प्रीलिम्स के साथ साथ ही मेंस की तैयारी भी करने चल, करते चलना होता है। यानी कि सारा लेवल लो से हाई लेवल तक हम पहले ही स्टडी करेंगे, सारे कंसेप्ट्स को हम इनिशियली क्लियर करेंगे, ठीक है।
प्रीलिम्स में आप कहीं लेवल पे बेसिकली कैलकुलेशंस के बेस में, जैसे QUANT होता है, जो REASONING होती है अपने एनालिटिकल के बेस पे क्रैक कर सकते हो। बट मेंस एग्जाम जो होता है ये कंसेप्चुअल बेस्ड होता है मेनली। तो मेंस में आपके कंसेप्ट्स काफ़ी काम आते हैं, तो आपको कंसेप्ट्स को क्लियर करना है, सिर्फ फैक्ट्स पे नहीं चाहिए। आपको कंसेप्ट्स पे भी फोकस करना है और आपको ट्रिक्स पे भी फोकस करना है, दोनों पे आपको फोकस करना है, क्योंकि ट्रिक्स आपके लिए स्पीड के लिए काम आती हैं और जो कंसेप्ट होते हैं वो आपको अच्छे लेवल पे टफ से टफ क्वेश्चंस को हेल्प करने में मदद करते हैं। क्योंकि ट्रिक्स जो होती हैं वो कई बार जो एग्जामिनर घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछ लेता है तो वहाँ पर कई बार काम नहीं करती है, तो वहाँ पर कंसेप्ट ही काम आते हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने कंसेप्ट के ऊपर फोकस किया होता है वो क्लियर कर लेते हैं, बाकी स्टूडेंट पीछे रह जाते हैं। अब उसी तरह से मैं पीओ की बात करता हूँ, दैट इज प्रोबेशनरी ऑफिसर या फिर हम बोलते हैं मैनेजमेंट ट्रेनी। तो पीओ का जो प्रीलिम्स का एग्जाम है वो अक्टूबर में कंडक्ट किया जाएगा, वो अक्टूबर में कंडक्ट किया जाएगा, नाइन्थ ऑफ अक्टूबर से शुरू होगा, फिर टेंथ ऑफ अक्टूबर को है, फिर सिक्सटीन्थ ऑफ अक्टूबर को है, फिर सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को है। और पीओ का जो मेंस एग्जामिनेशन है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ नवंबर को कंडक्ट किया जाएगा, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ नवंबर को यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। ये टेंटेटिव डेट्स हैं, ये टेंटेटिव डेट्स हैं। हालांकि आप देखिए कि हर साल क्या होता है कि पीओ का एग्जाम पहले होता है, क्लरिकल का एग्जाम बाद में होता है। हर साल ऐसा ही CALENDAR निकालता है IBPS और हर साल पीओ का एग्जाम पहले कंडक्ट करवाया जाता है, क्लरिकल का एग्जाम बाद में होता है। बट इस साल आप देख रहे हैं कि ये 21-22 के CALENDAR में थोड़ा सा उल्टा दिख रहा है, पीओ का एग्जाम बाद में कंडक्ट करवाया जा रहा है, क्लरिकल का एग्जाम पहले कंडक्ट करवाया जा रहा है। उसके बाद मैं स्पेशलिस्ट ऑफिसर की बात करूं, एसओ की बात करूं, तो एसओ का जो प्रीलिम्स का एग्जाम होगा वो एटीन्थ ऑफ दिसंबर को होने वाला है एंड ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को होने वाला है। दो डेट्स में ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। और एसओ का जो मेंस एग्जामिनेशन होगा, ठीक है, जिसमें प्रोफेशनल आता है, तो वो होगा थर्टीएथ ऑफ जनवरी 2022, ठीक है, 30 जनवरी 2022 को उसको कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी कि आज से लगभग एक साल बाद हम बात कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा टाइम है आपके लिए प्रिपेयर करने का। अगर आप बैंकिंग सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा मौका है, बहुत ही सुनहरी मौका है, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज तो अभी हम नहीं जानते हैं, बट डेट्स हमारे पास है, मतलब एग्जाम तो होगा, डेट्स आ गई हैं तो एग्जाम तो यहाँ पे होगा ही होगा, रिक्रूटमेंट भी होगी होगी। तो क्लियर वो करेगा जो एस्पिरेंट अच्छे लेवल पे प्रिपरेशन करके जाएगा, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज अभी हम नहीं जानते हैं, तो इसलिए हम ये नहीं बता सकते कि क्या कट ऑफ रहेगी, कौन कौन सेलेक्ट हो सकते हैं, कितने ज़्यादा चांसेस हैं कि एक जो एवरेज स्टूडेंट है वो क्रैक कर पाएगा, क्योंकि हर स्टूडेंट यहाँ पे अच्छे लेवल पे प्रिपेयर करने वाला है, क्योंकि हर किसी को जॉब चाहिए, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत बढ़ता जा रहा है, तो इसलिए hard work is the only way to crack the exam, hard work and smart work also, ठीक है। अगर आप हार्ड वर्क करते हैं तो हार्ड वर्क के साथ साथ BANKING EXAM में एक और चीज़ काम आती है, वो होता है स्मार्ट वर्क। तो हार्ड वर्क के साथ साथ सिर्फ स्मार्ट वर्क। कुछ स्टूडेंट होते हैं जो हार्ड वर्क करते रहते हैं करते रहते हैं बट गलत ट्रैक पे चले जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे स्मार्टनेस का इस्तेमाल इतना ज़्यादा नहीं किया जाता, ठीक है, स्मार्ट वर्क का इस्तेमाल इतना ज़्यादा नहीं किया जाता, क्योंकि यहाँ पे ट्रिक्स का इस्तेमाल भी करना होता है, कंसेप्ट्स का इस्तेमाल भी करना होता है।
तो रेगुलर, एक रेगुलर अप्रोच, एक रेगुलर स्टडी यहाँ पे रिक्वायर्ड होती है। इसके बाद IBPS कहता है, बेसिकली कुछ प्रोसेस यहाँ पे डिफाइन कर दिया गया IBPS के द्वारा, ठीक है, कि जो प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस, अप्लाई करने का प्रोसेस जो है, या फिर एग्जाम का जो प्रोसेस है, वो सारा का सारा ऑनलाइन रहने वाला है। आपको एक ही फॉर्म के अंदर प्रीलिम्स और मेंस को अप्लाई करना है। ये नहीं है कि प्रीलिम्स के लिए अलग से फॉर्म भरना होता है, मेंस के लिए अलग से फॉर्म भरना होता है, ये हमेशा यही चलता है, ठीक है। फोटोग्राफ का एक साइज़ दे दिया गया कि आपके पास इस साइज़ की अपनी फोटोग्राफ होनी चाहिए। सिग्नेचर का एक साइज़ दे दिया कि आपके पास टेन के बी टू ट्वेंटी के बी का आपके पास अपना एक सिग्नेचर होना चाहिए। उसके बाद थंब इंप्रेशन आपके पास होना चाहिए अपना, ठीक है, अंगूठा, और एक बेसिकली एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन होता है कि मैं यहाँ पे जो भी जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है, वो मेरा ही है। तो 50 के बी से 100 के बी तक का वो होना चाहिए, ठीक है। ये चारों डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, आप इनमें से IBPS का कोई भी एग्जाम जब अप्लाई कर रहे हैं तो। IBPS ने इसके बाद बोला कि जो डिटेल्ड नोटिफिकेशंस होंगे वो टाइम टू टाइम यहाँ पर अपडेट कर दिए जाएंगे IBPS की वेबसाइट पे, that is I B P S dot in, W W dot I B P S dot in, यहाँ पे अपडेट कर दिए जाएंगे टाइम टू टाइम। और यहाँ पे एक डिस्क्लेमर आता है जिसमें IBPS कहता है कि IBPS कभी भी किसी भी रूल्स में चेंज, रूल्स या प्रोसेस में चेंजिंग कर सकता है, ये IBPS का कहना है। तो बच्चों अब टाइम आ गया है प्रिपरेशन करने का, क्योंकि डेट्स आ गई हैं एग्ज़ाम की, अभी टाइम है, ठीक है। जैसे अगस्त में स्टार्ट था तो अगस्त के लिए अभी हमारे पास सिक्स टू सेवन मंथ्स हैं, बट अगर हम अच्छे लेवल पे प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अच्छे लेवल पे कि मुझे एग्ज़ाम क्रैक करना ही करना है, हर हाल में करना है, ठीक है, तो हमें आज से ही, आज से ही अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देना चाहिए। देखिए प्रीवियस ईयर एनालिसिस कीजिए कि किस तरह से IBPS क्वेश्चन पूछता है, किस तरह से पेपर पैटर्न रहता है, क्या क्या प्रोसेस रहता है, कैसे हम रिक्रूट हो सकते हैं, क्या सिलेबस रहने वाला है। तो सबसे पहले तो एनालिसिस करो, सिलेबस देखो और उसके बाद स्टार्ट करो अपना प्रिपरेशन। स्टार्ट करिए अपना प्रिपरेशन, ताकि डेली कुछ घंटे की स्टडी करके भी, डेली रेगुलर अप्रोच के साथ, चाहे हम जॉब भी करते हैं, हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, या फिर हम एस्पिरेंट ही हैं, तो अपने टाइम को, अपनी एक्टिविटीज़ को कुछ इस तरह से डिवाइड कीजिए। जो स्टूडेंट भी हैं जो अभी इस साल पास आउट होने वाले हैं, तो वो भी एलिजिबल हो जाएंगे इसके लिए जब तक बेसिकली एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा, तो वो भी अभी से ही अपने आप को बेसिकली अपने अदर स्टडीज़ के साथ, ठीक है, अपने फाइनल ईयर की स्टडीज़ के साथ कुछ घंटे यहाँ पे डिवाइड कर लें, ताकि टिल एग्ज़ाम पहली ही बार में वो भी एग्ज़ाम क्रैक कर पाएँ। जो कुछ स्टूडेंट होते हैं जो सदियों से प्रिपरेशन कर रहे हैं, काफ़ी सालों से प्रिपरेशन कर रहे हैं, बट एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाते, तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं एक कमी रहती है, ठीक है, जिसको हम, हमें पहचानना चाहिए कि कहाँ लैक रह रहा है। अपनी जो वीकनेस है उसको जानो, ठीक है। वीकनेस हर कहीं पे होती है, nobody is perfect in this damn world, यहाँ पे कोई भी परफेक्ट नहीं है, कहीं ना कहीं वीकनेस रहता ही रहता है। तो हमें अपनी उस वीकनेस के ऊपर फोकस करना है, हमें अपनी उस वीकनेस के ऊपर फोकस करना है और सही अप्रोच के साथ आगे बढ़ना है।
और अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो अभिपीडिया आपके लिए लेके आया है एक combined bank PO and clerical exam के लिए कोर्स, जिसमें आप कंबाइंड दैट इज चाहे वो आरआरबी था, रीजनल रूरल बैंक था, चाहे वो बेसिकली IBPS का पब्लिक सेक्टर बैंक एग्जाम था, either multipurpose office assistant, either officer level, either PO हुआ, क्लरिकल हुआ, इन सब के लिए हम आपके लिए कोर्स लेके आए। That is a single course for all exams, that is combined course, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। All classes in this course by the expert faculty of Abhimanyu IAS. तो अच्छे लेवल पे कोर्स प्रिपेयर किया गया, कोर्स को प्रिपेयर किया गया है ताकि आप 2021-22 के इन BANKING EXAMS को क्रैक कर पाएँ, अच्छे लेवल पे इनको क्रैक कर पाएँ। तो बहुत ही अच्छा कोर्स हमने प्रिपेयर किया आपके लिए। एंड अगर आप बेसिकली सिर्फ एक एग्जाम के लिए टारगेट करना चाहते हैं, जैसे IBPS PO हुआ या IBPS क्लरिकल हुआ, RRB ऑफिसर स्केल 1 हुआ या फिर ऑफिस असिस्टेंट हुआ, तो उन सब के लिए पर्टिकुलर कोर्सेज भी अवेलेबल है। बट एक कंबाइंड बैंक PO का कोर्स भी हमारे पास अवेलेबल है, जिसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हुआ, REASONING हुआ, या फिर हम बात करते हैं ENGLISH वाले सेक्शन की, या फिर जो ऑफिस असिस्टेंट आरआरबी के एग्जाम्स के अंदर कंप्यूटर वाला पार्ट आता है, या फिर जो GK वाला पार्ट पूछा जाता है, ठीक है। क्लरिकल में 50 क्वेश्चंस आते हैं, PO में 40 क्वेश्चंस आते हैं, आरआरबी चाहे क्लरिकल हो चाहे PO, दोनों में 40 क्वेश्चंस ही आते हैं GK वाले पार्ट में। तो ये 40 नंबर या 50 नंबर बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि GK एक ऐसा पार्ट होता है जो सिर्फ सबसे ईजिएस्ट पार्ट रहता है एग्जाम को क्रैक करने में। बट मेंस में आता है, प्री में नहीं आता है, प्रीलिम्स में नहीं आता, क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर बाकी चीज़ें पूछी जाती हैं तो उनका लेवल इतना ईजी होता है। मेंस के अंदर जो बाकी टॉपिक्स होते हैं उनका लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमारे कोर्स के अंदर हम आपको बेसिक लेवल से लेके बेसिक लेवल से लेके मॉडरेट डिफिकल्ट लेवल तक सब पढ़ाएंगे, ताकि आपका जो एग्जाम है वो हर हाल में क्रैक हो, ठीक है। एक्सपर्ट फैकल्टीज के द्वारा आपको बहुत ही बहुत ही अंडरस्टैंडिंग मेथड में आपको ये सब पढ़ाया जाएगा। तो कोर्स का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी से ही अपना स्टार्ट प्रिपरेशन कर दीजिए, प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए, ताकि आगे जाकर आप बैंकिंग में अपना सक्सेसफुल करियर बना पाएँ। तो it's all for today. Thank you so much, have a nice day and all the best for your exam.